ओके, सो पहले तो मैंने बोला था कि मैं आ, आज वही सम्स वगैरह कराऊंगा, बट आज हम लोग नया कुछ टॉपिक पढ़ते हैं, ठीक है। बहुत दिन हो गया वही चीज करते जा रहे हैं, सो सैटरडे को रिवीजन कर लेंगे, बट आज एक बार कुछ नया पढ़ते हैं। <coughs> चलिए आइए, ठीक है। सो आज जो हम लोग पढ़ेंगे, ध्यान देना, ठीक है। मेरा वॉइस सबको आ रहा है? मेरा वॉइस सबको आ रहा है? ओके, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मैंने आज किसी कंपनी को एक हजार रुपए दिया है, मान लो मैंने आईटीसी कंपनी को एक हजार रुपए दिया है, या फिर मान लो रिलायंस इंडस्ट्रीज को एक हजार रुपए दिया है, ठीक है। आठ परसेंट ब्याज का रेट है, आठ परसेंट ब्याज का रेट है, तो हर साल कूपन कितने का मिलेगा? हर साल कूपन कितने का मिलेगा? देखो मैं यहां पर एक बॉन्ड का कैश फ्लो समझाने का ट्राई कर रहा हूं, ठीक है। सो आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक का नाम है Equation of Value, ठीक है। एक थॉट मन में आ रहा है तो बोल रहा हूं कि लाइफ में ना कभी भी कोई चीज फ्री का नहीं होता, ये बात याद रखना, ठीक है। जैसे तुम्हारा नाम क्या है? इसका नाम है नंदिका, ठीक है। सो अगर मान लो कोई लड़का इसकी तरफ हाथ बढ़ा रहा है, ये कॉलेज जाएगी, ठीक है, और इसको घुमाने लेके जा रहा है, फॉर एग्जांपल मूवी लेके जा रहा है, ठीक है। सो ये बात समझ लेना कि कोई भी चीज लाइफ में फ्री में नहीं मिलता है। जरूर उस लड़के का कोई पीछे, बोलो, अरे तुम लोग तो आपस में तो बात करते ही हो, इंटेंशन है, ठीक है। सो कभी भी किसी भी आदमी के लिए अपना इंडिपेंडेंस को ब्रेक मत करना, ठीक है ना। कोई भी चीज कोई फ्री में दे रहा, हम ही मान लो, हम बोले चलो सबको मैच लेके चलते हैं, नहीं, कहीं ना कहीं मेरे मन में ये है, कुछ ना कुछ तो मेरे मन में है, कोई भी चीज लाइफ में फ्री में नहीं मिलता है, ठीक है ना। मेहनत करके उसको छीनना पड़ता है। छीनने का मतलब ये है कि मतलब मेहनत नहीं करेगा तो फिर वही थ्री इडियट्स वाला जो वो बोलता है उसमें कि अगर डिग्री नहीं होगी, क्या क्या बोलता है उसमें, याद है तुम लोग को? तुम लोग देखा है थ्री इडियट्स? हाँ, कोई बाप अपनी बेटी नहीं देगा, बैंक क्रेडिट कार्ड नहीं देगा, दुनिया रेस्पेक्ट नहीं देगी, वैसा ही होता है। सो Equation of Value क्या बोलता है? Equation of value three idiots थोड़ी बोलता, थ्री इडियट्स का अलग थोड़ी बोलता है वो। वो ये बोलता है कि आज हम उतना ही पैसा देंगे, आज हम उतना ही पैसा देंगे जितना मेरे को फ्यूचर में मिलेगा। ठीक है, आज हम तुम लोग मेरे को thirty one thousand eight hundred rupees payment किया, क्यों किया? क्योंकि तुमको लगता है कि सर से पढ़ेंगे तो कॉन्सेप्ट अच्छा बनेगा, राइट? सर नौकरी वोकरी का भी देख लेंगे, ठीक है। और यहां मेरे को लगता है कि भाई फ्यूचर में मेरा जो करियर बनेगा उसके हिसाब से thirty one thousand eight hundred मेरे को वैल्यू लगता है, तभी तुम लोग आज पैसा दिया, राइट? कहीं पर जाएगा हम नाम बता देंगे, पांच हजार में भी पढ़ाता है, दस हजार में भी पढ़ाता है, पंद्रह हजार में पढ़ाता है, सबका अपना अलग अलग है। तुम लोग यही क्यों आया? तुम लोग को लगा कि नहीं भाई इस चीज का मेरे को वैल्यू लगता है। तो आज तुम कुछ भी खरीदने जाएगा ना, उसका जो प्राइस है तुम तभी उसको बाय करेगा जब तुमको लगता है कि भाई मेरे को इस चीज का वैल्यू है, या फिर इस चीज से मेरे को फ्यूचर में इतना का बेनिफिट मिलेगा। और फ्यूचर में जितना भी बेनिफिट मेरे को मिलेगा उन सबको अगर टानेंगे तो मेरे को इतना जो आ रहा है वैल्यू वही आज हम सामने वाले को पे करेंगे। सो सिंपल सा इक्वेशन बनता है, present value of outflow should be equal to present value of inflow. अगर मैं एक इंश्योरेंस कंपनी का एग्जांपल समझाऊं, इंश्योरेंस कंपनी क्या करता है, प्रीमियम्स कलेक्ट कर रहा है, करोड़ों लोगों से प्रीमियम्स कलेक्ट कर रहा है, that is the inflow, ठीक है। अब प्रीमियम कब तक कलेक्ट करेगा ये हम लोग को नहीं पता है, बिकॉज जो पॉलिसी होल्डर है उसका लाइफ इज वेरी अनसर्टेन। जब तक पॉलिसी होल्डर जिएगा तब तक वो प्रीमियम देगा, जिस दिन वो मर गया जो भी सम एश्योर्ड था मेरे को उसके डिपेंडेंट्स को देना पड़ेगा, राइट। अब मान लो मैंने एक करोड़ पॉलिसीज बेचा, फाइव परसेंट इज द मोर्टेलिटी, तो पांच लाख लोगों को मेरे को डेथ क्लेम देना पड़ेगा। सो, सबसे पहले मैं अपना एक्सपेक्टेड कॉस्ट एस्टिमेट करूंगा कि मेरा कितना खर्चा लगेगा डायरेक्ट इनडायरेक्ट। उसके बाद मैं उसमें अपना प्रॉफिट लोडिंग जोड़ूंगा एंड देन बेसिकली मैं उसको डिवाइड कर दूंगा कितने लोग मेरा पॉलिसी खरीदेंगे, राइट। सो फिर मेरा कुछ एक वैल्यू निकल के आएगा, दैट इज द प्रीमियम जो इंश्योरेंस कंपनी हमसे चार्ज करता है, राइट। सो हमेशा याद रखना इक्वेशन लाइफ में ऐसा ही वर्क करता है। आज जैसे मान लो तुम किसी को रेस्पेक्ट नहीं दे रहे, ठीक है, तुम किसी को इज्जत नहीं दे रहे, तो सामने वाला भी तुमको नहीं देगा, right. So it's always a give and take, ठीक है ना। सो बहुत सिंपल सा चीज है कि present value of outflow will always be equal to present value of inflow, ठीक है ना। अब तुम जैसे मान लो कोई चीज खरीदा, तुम कोई शेयर खरीदा, हमने परपेचुइटीज जब डिस्कस किया था तो मैंने क्या बताया था कि कंपनी का एक परपेचुअल सक्सेशन होता है। परपेचुअल सक्सेशन का मतलब क्या है, कंपनी आजीवन चलते रहेगा, जब तक कंपनी चलेगा हम ये मान के चल रहे कंपनी प्रॉफिट करेगा, मतलब कंपनी डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करेगा। तो सारे डिविडेंड्स को अगर मैं प्रेजेंट वैल्यू में टानूंगा तो मेरा कंपनी का एक प्राइस आएगा, that is a foresight price, मतलब बेसिकली कंपनी का एक शेयर प्राइस आएगा। अगर मान लो मार्केट में उससे सस्ता में मिल रहा है so action will be buy, अगर उससे ज्यादा में मिल रहा है action will be not buy.
अब सबका अलग अलग हो सकता है। जैसे मान लो required rate of return from investment, required rate of return from investment का मतलब क्या है? कोई आदमी है जो 10% का रिटर्न कमा के खुश है अपने पैसे पे, कोई आदमी है जिसको 12% का रिटर्न कमाना है, कोई आदमी है जिसको 15% का रिटर्न कमाना है। सो वो क्या करेगा, अपना अपना जो डिजायर्ड रेट है उस पे कैश फ्लोज को पुल करेगा। अपना अपना जो डिजायर्ड रेट है, हमने पुल करना सीखा है ना, कैश फ्लोज को टालना सीखे है ना। जो कैश फ्लोज जो आएगा इससे मैं दिखाता हूं, यहां पर आएगा 80, यहां पर आएगा 80, 80, 80 और यहां पर आएगा 80 प्लस 1000। अज्यूमिंग की redemption is at par, assuming की रिडेम्पशन इज एट पार। ये जो 1000 है मान लो ये नॉमिनल वैल्यू है, और यहां पर मैंने जो परचेज प्राइस है और जो नॉमिनल वैल्यू है दोनों को सेम माना है, बट दोनों अलग अलग भी हो सकते हैं। नॉमिनल मतलब क्या होता है, कूपन कितना पे लगेगा। 1000 का नॉमिनल वैल्यू है, बट हो सकता है मार्केट में ये जो बॉन्ड्स है ये 900 रुपए में मिल रहा है, ठीक है ना। अब समझना, ये जितना भी सारा इनफ्लो है मैं इसको पुल करूंगा 6 पे, मैं इसको पुल करूंगा 8 पे और मैं इसको पुल करूंगा 10 पे। तीन अलग अलग जन का तीन अलग अलग डिजायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है, ठीक है ना। सो बेसिकली सब लोग अपने अपने डिजायर्ड रेट पे पुल करेंगे और आज का जो प्राइस होगा उससे कंपेयर करेंगे कि भाई मेरे हिसाब से इसका इतना प्राइस होना चाहिए जो पुल करके आया है और मार्केट में क्या चल रहा है। सो दोनों को कंपेयर करेंगे और दोनों को कंपेयर करके जो मेरा एक्शन होगा then I will take. So सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो कैश फ्लो है ना सारा इनफ्लो का, इसको 6% पे टानेंगे, 8% पे टानेंगे और इसको 10% पे टानेंगे। 8% पे टानेंगे तो प्राइस नहीं निकालना है क्योंकि 1000 ही आएगा। ये जिसको नहीं समझ में आया वो क्लास छोड़ दो, मैं पैसा रिफंड कर दूंगा, तुम लोग चले जाओ, क्योंकि 20 घंटा 25 घंटा हम लोग को हो चुका है। कैसे 1000 आएगा? तुम 1000 लगाया, 8% का ब्याज का रेट मैं बोल रहा हूं, तो 80 80 80 80 80 और लास्ट में जाके 1000 रुपए रिफंड हो गया। तो रेट क्या बना? <coughs> रेट क्या बना, मुंह से बोलो, 1000 बना। अब उसके बाद तुम 8 से कम का रेट पे टानेगा मतलब 6 पे टान रहा है, 6 पे टान रहा है तो रेट गिरा, तो प्राइस क्या होगा पहले ये बताओ। रेट अगर गिरा, मैंने रेट को गिरा रहे हैं तो प्राइस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, मतलब 1000 से ज्यादा आएगा। तुम ज्यादा रेट से टानेगा तो प्राइस आएगा कम, कम रेट से टानेगा तो प्राइस आएगा ज्यादा, because there is a inverse relationship between what, the price and the yield, ठीक है ना। अब एक काम करो, अभी टेबल बुक सिखाया ना, उसको प्रैक्टिस करो तो एक बार। इक्वेशन क्या बनाएंगे इसका, इसका इक्वेशन क्या बनाएंगे बताइए, 80 A ten plus 1000 V to the power 10। 6% का टेबल बुक में जाइए और ए टेन का वैल्यू देखिए और we to the power 10 का वैल्यू देखिए, सॉल्व कीजिए इसको, फटाफट सॉल्व कीजिए। हर चीज लैपटॉप में सेट करके रखिए अपना।
कुछ नहीं करना है, 80 इंटू कैलकुलेट टेबल का वैल्यू देखा प्लस 1000 इंटू टेबल का वैल्यू देखा, एक बार में आएगा आंसर, बताइए कितना आएगा? और हजार से कम आएगा इसका आंसर। बोलिए, ऑनलाइन में जिसको नहीं समझ में आएगा मेरे को प्लीज चैट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे। बोलो भाई लोग, कुछ भी पढ़ रहे हैं तो एकदम अच्छे से पढ़ना, ठीक है ना, हाफ हार्टेडली मत पढ़ना। तुम पूरा मेहनत किया लेकिन एक घंटा कम पढ़ा तो लोग उसको फेल ही देखते हैं, ये नहीं देखेंगे मेहनत कितना किया, इतना ट्रैवल किया, धूप में पूरा बैठा ऑनलाइन क्लास में छह छह सात सात घंटा, वो सब कुछ नहीं दिखेगा। लोग सिर्फ यही देखते हैं पास हुआ कि नहीं हुआ, उसके हिसाब से तुमको बोलेंगे, ठीक है ना, बीच का कोई नहीं देखता है। CM2 में एक टॉपिक था वो भी हट चुका है, बायस बोलते हैं इसको, उसमें यही सिखाया गया है। जैसे मान लो पास हो जाएगा ना, हम बोले ही थे लड़का होशियार है निकाल लेगा, अरे हम लोग का खून है, मजाक है क्या? और जहां नहीं हुआ क्या करे समझ में नहीं आ रहा है, बहुत समझाए समझता ही नहीं है, हम तो समझा समझा के थक गए, आप भी समझाइए। फिर टेंथ फेल इलेवेंथ फेल से तुम लोग को एडवाइस लेना पड़ेगा। बोलो कितना आ रहा है? One one seven four point one nine और दस परसेंट पे one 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 four seven point, और ये वाला दस परसेंट पे। फटाफट करो यार, देखना ही तो है, वैल्यू तो उठो। एट सेवन सेवन, ठीक है।
बोलो। अब सुनना, यहां पर जैसे जब छह पे टाना तो हजार से ऊपर आ रहा है, फिर आठ पे हजार, तो हम लोग क्या किए, छह से रेट को बढ़ा के लेके गए दस पे, तो मेरा वन वन फोर सेवन से गिर के कितना हो गया, मतलब there is a inverse relation, है ना, इनवर्स रिलेशन बिटवीन, बोलो, Price and Yield, yield बोलते हैं, ठीक है। तो हुआ क्या, सब लोग अपना अपना डिजायर्ड रेट पे पुल करके देखा कि भाई क्या ये बॉन्ड मेरे को खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। कोई छह पे टाना, कोई आठ पे टाना और कोई दस पे टाना, ठीक है। मार्केट में ये मिल रहा है नौ सौ में, मार्केट में ये मिल रहा है नौ सौ में, तो जिसको दस परसेंट का रिटर्न चाहिए तो उसके हिसाब से कितना प्राइस आ रहा है इसका, एट सेवेंटी सेवन, बट मार्केट में कितना चल रहा है, तो क्या वो ये बॉन्ड खरीदेगा? तो एक्शन क्या करेगा, not buy, it is expensive. But यही बॉन्ड जिसको आठ परसेंट का रिटर्न चाहिए उसके हिसाब से कितना प्राइस आ रहा था, एक हजार, बट मार्केट में कितना मिल रहा है, सस्ता मिल रहा है, तो वो खरीद लेगा। जिसको छह परसेंट का रिटर्न चाहिए उसके हिसाब से कितना प्राइस आ रहा था, बट मार्केट में कितना में मिल रहा है, तो वो खरीदेगा, वो खरीदेगा। बहुत सिंपल सा चीज है। तुम पहले अपना डिजायर्ड रेट में पुल करके देखेगा कैश फ्लोज को, जो प्राइस आ रहा है अगर उसे सस्ता में मिल रहा है तो बाय, अगर उसे महंगा में मिल रहा है तो नॉट बाय, ठीक है। इसी तरीके से हर चीज का होता है हिसाब, ठीक है। आज शेयर मार्केट में भी देख लो, market forces of demand and supply से इसका प्राइस घटता बढ़ता है, राइट। <coughs> ये जो मॉडल है इसको हम लोग बोलते हैं डिस्काउंटेड कैश फ्लो मॉडल। इस मॉडल को हम लोग बोलते हैं डिस्काउंटेड कैश फ्लो मॉडल। अब कोई भी कंपनी का अगर तुम शेयर प्राइस को एस्टिमेट करेगा तो तुम कैसे करता है, तुम पहले उसका सारा कैश फ्लोज को मॉडल करता है कि भाई कंपनी का ईयर ऑन ईयर ग्रोथ क्या होगा, एक्सपेंसेस में कितना बढ़ेगा घटेगा, इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट, फिर मैक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल जैसे कि GDP, oil prices, interest rate, inflation, ठीक है ना, पॉलिटिकल सिनेरियो, तो ये सब सारा चीज को फैक्टर में कंसिडर करके तुम ये सब सबको जब डिस्काउंट करता है तो एक रेट पे डिस्काउंट करता है जिसको हम लोग बोलते हैं रिस्क डिस्काउंट रेट। माने बेसिकली वो जो रेट है मार्केट के सारे रिस्क फैक्टर्स को वो इंकॉर्पोरेट करता है, समझा? अब जैसे मान लो risk and return go side by side, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? बैंक अगर तुमको सिक्योर्ड लोन देगा तो आठ परसेंट पे देगा, बट बैंक अगर अनसिक्योर्ड लोन देगा तो बारह परसेंट पे देगा। क्यों? पहले वाले में बैंक के पास में एसेट है, अगर तुम लोन नहीं चुकाए तो बैंक बेच के ले लेगा अपना पैसा, और उसमें भी बैंक एक हेयर कट रखता है। मान लो प्रॉपर्टी का वैल्यूएशन आया दो करोड़ का, तो लोन देगा डेढ़ करोड़ का, बोलेगा नहीं ये इलिक्विड प्रॉपर्टी है, कल को हमको कल का दिन पे इसको नीलाम करना पड़ा तो ये बेच थोड़ी जाएगा, मेरे खर्चे लगेंगे इसको बेचने में, वो खर्चा कौन देगा? समझता है ये सब चीज? प्रॉपर्टी का तुम्हारे हिसाब से पापा बोले प्रॉपर्टी का हम लोग का घर का वैल्यू पांच करोड़, पापा को बिजनेस एक्सपेंड करना, पापा बैंक से लोन लिए, बैंक वाला बोला हम तीन करोड़ का ही लोन देंगे, उससे ज्यादा का लोन नहीं देंगे। क्यों नहीं देगा? अरे कल को अगर बेचना पड़ जाएगा तो पांच करोड़ थोड़ी ना मिलेगा उसको। डिस्ट्रेस सेलिंग बोल के कोई चीज होता है। बैंक को तो जितना में एक, एक मतलब डिसेंट प्राइस में बैंक उसका नीलामी वगैरह जो भी सब कुछ करेगा तो उसमें खर्चा लगेगा, लॉयर अपॉइंट करेगा, सब कुछ लीगली करने में खर्चा लगेगा। हो सकता है उसमें प्रॉपर्टी प्राइसेस डाउन हो, प्रॉपर्टी का वियर एंड टीयर होता है, समझता है? तो ये सब चीज को कंसिडर करके एक हेयर कट डिसाइड होता है, ठीक है। गोल्ड में लेकिन गोल्ड क्या है, गया बेचा पैसा लिया। गोल्ड के केस में गोल्ड क्या है, एकदम तुरंत तुरंत बिकता है वो, जितना प्योर फॉर्म ऑफ गोल्ड होगा उतना आसानी होगा, ठीक है। तो ये चीज जो है अब इस पे ध्यान देना, खाली इस पे ध्यान देना। आज हम लोग खाली Equation of Value डिस्कस करेंगे कि present value of inflow is present value of outflow, ठीक है। तो यहां पर अभी हम लोग क्या देखें कि अब ये जो बॉन्ड है ना, ये ये हजार रुपया जो है यहां पर, जो जो आ, हजार रुपया जो है वो क्या है, ये मैंने बोला कि मैंने हजार रुपया दिया है, ठीक है। बट अब ये चीज समझना, what is the difference between price versus nominal value. Nominal value का मतलब क्या होता है, Face Value, जो बेसिकली बॉन्ड का उस पर लिखा हुआ है जिसपे कूपन चढ़ेगा, ठीक है। प्राइस तो फ्लक्चुएट कर सकता है based on market rate of interest. आज मान लो इंटरेस्ट रेट मार्केट में चल रहा है नौ दस परसेंट का, कोई एक आ, छोटा सा न्यूज आया और इंटरेस्ट रेट पॉइंट फाइव परसेंट से बढ़ गया, तो इंटरेस्ट रेट बढ़ गया मतलब बॉन्ड का वैल्यू क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। तो फिर तो मार्केट प्राइस चेंज होगा ना। सो प्राइस तो चेंज हो सकता है but nominal value will be fix एक हजार, जिसपे कूपन चढ़ेगा। अब एक बात समझना, इसमें कूपन का रेट क्या है? कूपन का रेट क्या है? आठ परसेंट। नॉमिनल वैल्यू पे आठ परसेंट मारेंगे तो कूपन का रेट इज फिक्स। ईश्वर बोला हम आठ परसेंट का कूपन देंगे, ठीक है, coupon rate will not change, but bond पे जो रिटर्न है वो मार्केट प्राइस पे डिपेंड करेगा। वो मार्केट प्राइस पे डिपेंड कैसे करेगा, आप ध्यान दो। मैं बोलता हूं 88 N plus one thousand V to the power ten, ये अगर तुम्हारा है नौ सौ तो यील्ड निकालिए। यील्ड निकालिए मतलब समझता है, नौ सौ रुपया देंगे, अस्सी अस्सी करके दस साल मिलेगा और एक हजार मिलेगा दस साल के बाद में। इस पे कितना रिटर्न कमाएंगे, यील्ड निकालो। निकालो, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? Eighty one minus one plus x to the power minus ten by x plus one thousand by one plus x to the power solve करिए इसको कैलकुलेटर का Linear Interpolation से। नौ सौ खोजना है अपने को, नौ सौ खोजना है अपने को। तुम लोग मेरे को ये बता देना कि किसके और किसके बीच में आ रहा है। अपने को चाहिए नौ सौ, वो अपने को एक्स परसेंट पे मिलेगा। पूरा इक्वेशन फिट इन करो, कैलकुलेटर में जाएगा, मोड में जाके टेबल मोड में जाएगा ना, फिर ये पूरा इक्वेशन फिट करेगा, अल्फा दबा के क्लोज ब्रैकेट, राइट, तब जाके मेरा एक्स आएगा। पूरा इसको फिट इन करिए, फिट इन करके बताइए किसके किसके बीच में आ रहा है नौ सौ, एक ऊपर का वैल्यू और ए तुम कर क्यों नहीं रहे, एक ऊपर का और एक नीचे का वैल्यू बताइए। Zero point zero point zero nine, zero point one पे कितना आ रहा है बोलिए, एट सेवेंटी सेवन पॉइंट, और यहां पर नाइन थर्टी फाइव पॉइंट, ठीक है। तो बेसिकली अब हम लोग इसके बाद क्या करेंगे, वो जो फॉर्मूला मैंने सिखाया था ना, बोला फॉर्मूला हम लोग लगाएंगे। क्या फॉर्मूला था? ये मेरा हो जाएगा एफ एक्स, ये मेरा हो जाएगा एफ एक्स टू, ये मेरा हो जाएगा एक्स टू, ये मेरा हो जाएगा एक्स वन और ये मेरा हो जाएगा एफ एक्स वन। इसको बोलते हैं Linear Interpolation. सो क्या हो जाएगा, x minus x one by x two minus x one is f x minus f x one by F x two minus F x one. Solve करिए। कितना आ रहा है? जीरो पॉइंट। अब जैसे नौ और दस के बीच में भी हम लोग इंटरपोलेट कर सकते हैं। कैसे हम बता रहे हैं, जब इक्वल टू दबाएगा ना तो वापस से इक्वेशन आ जाएगा, फिर जब तुम दोबारा से इक्वल टू दबाएगा तुमसे पूछेगा स्टार्ट, तो अब तुम स्टार्ट करेगा 0.09 पे, फिर तुमसे पूछेगा एंड, तो अब तुम एंड करेगा 0.1 पे, फिर तुमसे पूछेगा स्टेप, तो अब तुम स्टेप डालेगा 0.001 का, ठीक है। फिर अब तुमको वैल्यूज कैसा मिलेगा पता है, 0.090, 0.091, 0.092 ऐसे करके। फिर दोबारा से एक देखेगा ऊपर का और एक नीचे का, फिर दोबारा से तुम इंटरपोलेट कर सकता है। फिर अब तुम स्टेप क्या डालेगा 0.0001, ऐसे तुम कैलकुलेटर से भी बार बार इंटरपोलेट कर सकता है। ये लाया सबका? हाँ। अब एक देखो किस चीज का पैसा दिया, आप सुनना ध्यान से। अब एग्जाम में मान लो तुमको कंफर्म करना है कि तुम्हारा एक रफ आंसर क्या आएगा, ठीक है। तो ये हम लोग को सीए फाइनल में सिखाया था, क्रेडिट क्यों ही ले, मेरे सर ने मेरे को सिखाया, मैं तुम लोग को सिखा देता हूं, ठीक है। तो ऐसा नहीं बोलना चाहिए कि हम खुद से डिवाइड वो किए हैं, ठीक है। तो कैसे करना है देखो ध्यान से। अब इसमें जैसे कूपन का रेट कितना है, नहीं नहीं 80, ठीक है, 80 प्लस हम लोग का सेल प्राइस क्या है, One thousand. Purchase price so एक सौ एक्स्ट्रा है, कितना साल में? ठीक है, इसको डिवाइड करेंगे sale price plus purchase price divide by two, दोनों का एवरेज से सॉल्व करके बताओ कितना आ रही है। सो बेसिकली यहां पर आ जाएगा coupon plus sale price minus purchase price by N whole divide by sale price plus purchase price whole divide by two. बोलो भाई लोग, रफली आ रहे हैं ना? 0.094 समथिंग आ रहा है, मतलब 0.09 और 10% के बीच में तुम इंटरपोलेट करके आंसर निकालेगा, तुम्हारा एकदम सही आंसर आएगा। तुमको बेसिकली ऑब्जेक्टिव क्या है, एक ऊपर का और एक नीचे का वैल्यू खोजना, तो वो यहां से मिल जाएगा। क्लियर हो गया ना सबको? ठीक है, क्लोज आ रहा है ना अपना आंसर के?